Hello friends, welcome back to my channel Lata Ki library. आज मैं आपके साथ बहुत ही खूबसूरत पैटर्न शेयर करने जा रही हूँ। इस पैटर्न को आप ladies sweater, cardigan, koti, jacket, girls sweater, girls top, long sweater, बच्चों के all project, gents sweater, cap आदि में अप्लाई कर सकते हैं। बनके बहुत ही खूबसूरत हमारा ये पैटर्न आ जाता है और फ्रंट साइड से हमारा ये पैटर्न बनना स्टार्ट होता है। इस पैटर्न को बनाने के लिए हमने ट्वेंटी के मल्टीपल में फंदे डालने हैं, प्लस हमने टेन फंदे एक्स्ट्रा डालने। दस नंबर की सिलाई में हमने इस पैटर्न को बना लेना है। फ्रंट साइड से हमारा ये पैटर्न बनना स्टार्ट होगा। सबसे पहले हम अपने प्रोजेक्ट के हिसाब से फंदे डालेंगे, फिर कोई सा भी बॉर्डर पैटर्न बना के कंप्लीट करेंगे। बॉर्डर पैटर्न कंप्लीट होने के बाद हमारा ये पैटर्न बनना स्टार्ट होगा। अब हम अपना पैटर्न बनाना स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, ये हमने यहाँ पे पहले से ही फंदे डाले हैं और हमने ये टोटल तीस फंदे डाले हैं। तो देखिए, फ्रंट साइड से पैटर्न की फर्स्ट रो सबसे पहले हम बॉर्डर बना के कंप्लीट कर लेंगे, उसके बाद हमने अपना पैटर्न बनाना स्टार्ट करना है। तो देखिए, फर्स्ट रो में पहला फंदा उतार लेंगे, ये पहला फंदा उतार लेना है। धागा अपनी साइड करेंगे, आठ फंदे उल्टे बुनेंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, आठ फंदे उल्टे। आप इस पैटर्न को सिर्फ sweater के सेंटर में भी अप्लाई कर सकते हैं। धागा पीछे करेंगे। अब देखिए यहाँ पे हम बारह फंदे सीधे बुनेंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, बारह फंदे सीधे। अब हमारे प्रोजेक्ट के हिसाब से हमारे फर्स्ट रो में जितने भी फंदे होंगे हमने यही प्रोसेस रिपीट करना है। आठ फंदे उल्टे बुनने हैं, बारह फंदे सीधे, फिर आठ फंदे उल्टे बुनेंगे, बारह फंदे सीधे, फिर हमने लास्ट में आठ फंदे उल्टे बुन लेने हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ और लास्ट का फंदा सीधा बुन लेंगे। तो देखिए ये हमारी फर्स्ट रो कंप्लीट हो गई। बैक साइड से सेकंड रो। अब सेकंड रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे और बैक साइड से हमने सेकंड रो को उल्टा बुनते हुए कंप्लीट करना है।
पूरे पैटर्न में हमने बैक साइड से यही प्रोसेस रिपीट करना है। बैक साइड से हमारी जितनी भी रो आएंगी सबको हमने उल्टा उल्टा बुनते हुए कंप्लीट करना है। ये देखिए बैक साइड से हमारी पैटर्न की सेकंड रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से पैटर्न की थर्ड रो। अब थर्ड रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे, धागा अपनी साइड करेंगे, आठ फंदे उल्टे, एक दो तीन चार पाँच छः सात और आठ, आठ फंदे उल्टे बुन लेंगे। आठ फंदे उल्टे बुनने के बाद देखिए धागा पीछे करेंगे। अब नेक्स्ट हमने आठ फंदों को ट्विस्ट करना है। तो देखिए यहाँ पे, तो देखिए आगे के चार फंदे हम थर्ड नीडल में उतारेंगे। देखिए एक दो तीन चार, ये चार फंदे हमने थर्ड नीडल में उतार लेने हैं और आगे करेंगे इनको अपनी साइड। अब देखिए नेक्स्ट हम चार फंदे सीधे बुनेंगे। तो देखिए एक दो तीन चार, चार फंदे सीधे। अब देखिए जो थर्ड नीडल वाले फंदे हैं इनको हम लेफ्ट नीडल में शिफ्ट करेंगे। इस तरीके से। अब इन फंदों को सीधा बुन लेंगे। ये देखिए अब नेक्स्ट चार फंदे सीधे आ जाएंगे। फिर धागा अपनी साइड करेंगे, आठ फंदे उल्टे बुनेंगे।
तो देखिए फ्रंट साइड से पैटर्न की थर्ड रो कंप्लीट हो गई, बैक साइड से फोर्थ रो। फोर्थ रो को हम सेकंड रो की तरह उल्टा बुनते हुए कंप्लीट करेंगे। पूरे पैटर्न में हमने बैक साइड से यही प्रोसेस रिपीट करना है। अब देखिए फ्रंट साइड से फिफ्थ रो। अब फिफ्थ रो में देखिए पहला फंदा उतार लेंगे, धागा अपनी साइड करेंगे, आठ फंदे उल्टे, दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आठ फंदे उल्टे। फिर धागा पीछे करेंगे, चार फंदे सीधे, एक दो तीन चार, चार फंदे सीधे बुने। अब नेक्स्ट हमने आठ फंदों को ट्विस्ट करके बुनना है। तो देखिए ऐसे तीसरी सिलाई लेंगे, आगे के ये देखिए चार फंदे, एक दो तीन चार, ये देखिए ये चार फंदे हमने तीसरी सिलाई में उतार दिए। अब देखिए इस सिलाई को ऐसे पीछे करेंगे इस तरीके से, और नेक्स्ट हमने चार फंदे सीधे बुन लेने, एक दो तीन चार, चार फंदे सीधे। अब देखिए जो थर्ड नीडल वाले फंदे हैं इनको हम लेफ्ट नीडल में शिफ्ट करेंगे, एक दो तीन चार। अब इन चार फंदों को सीधा बुनेंगे, एक दो तीन चार। ये देखिए धागा अपनी साइड, लास्ट के आठ फंदे उल्टे आ जाएंगे। लास्ट वाला फंदा सीधा आ जाएगा। तो देखिए ये फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की फिफ्थ रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए बैक साइड से सिक्स रो, सिक्स रो को हमने सेकंड रो की तरह उल्टा बुनते हुए कंप्लीट करना है। ये देखिए बैक साइड से हमारी पैटर्न की सिक्स रो कंप्लीट हो गई।
अब देखिए फ्रंट साइड से पैटर्न की सेवंथ रो, सेवंथ रो में हमारा पैटर्न रिपीट होगा। सेवंथ रो को हमने पैटर्न की फर्स्ट रो की तरह बुनते हुए कंप्लीट करना है। अब हमने इन्हीं छह सिलाइयों के पैटर्न को बार बार रिपीट करते जाना है और बन के देखिए हमारा पैटर्न कुछ इस तरह से आ जाएगा। ये देखिए बहुत ही सुंदर, बहुत ही आसान पैटर्न है। आप इसे ऑल प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आपको हमारा video पसंद आया हो तो कृपया लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और आप हमारे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.